मदद करू, राजा को सड़क पार करनी नहीं आती राजा, राजा, रुको, रुक जाओ राजा, क्या तुम ठीक हो? हमें सड़क पार करते वक्त, सावधानी बरतनी चाहिए लेकिन कैसे? इधर आओ, मैं बताती हूँ पहले अपनी बाई तरफ देखो, कोई गाड़ी तो नहीं आ रही यह मेरी बाई तरफ है, इधर तो कोई गाड़ी नहीं आ रही चलो जल्दी सड़क पार कर लेते हैं रुको, रुको बस, राजा रुक जाओ अब दाहिनी तरफ देखो कोई गाड़ी आ रही है? नहीं, चलो, अब सड़क पार करते हैं दीखो, दोड़ना मत, गिर जाओगे हम तीज चल कर पार कर लेंगे तो राजा ऐसे ही सड़क पार करनी चाहिए पहले अपनी बाई तरफ देखो फिर राहिनी तरफ अगर कोई गाड़ी नहीं आ रही हो तब हमें सड़क पार करनी चाहिए राजा, अगर तुमने इस तरह सब्धानी से सड़क पार नहीं की तो छोट लग जाएगी अरे दादी मा, नमस्ते दादी, हम राजा और बस को सड़क पार करना सिखा रही थे आप कहा जा रही है? मैं तो बस से शहर जा रही हूँ क्या तुम लोग मेरे साथ चलोगे? हाँ दादी मा, बहुत मज़ा आएगा चलो, साब्धानी से सड़क पार करके बस स्टैन पर चलते है अरे भाई, तुम सड़क पर खेल रहे हो छोट लग जाएगी हमें सड़क के पास नहीं खेलना चाहिए तारी मा क्या कर रही है? वह लोगों को कतार में खड़ा होने के लिए कह रही है कतार में क्यों? कतार का मतलब है एक पंक्ती में खड़ा होना यह एक अच्छी आदत है कतार में रहने से हम बिना किसी धक्का मुकी के आराम से बस में चड़ जाते हैं हाँ कतार में खड़ा होना हमेशा सही होता है चलो चलो हम भी कतार में लग जाते हैं बस आ गई मैं तो यहीं उचिनू बस नहीं बस बस वह बस के बारे में बोल रहा है वो देखो बस आ गई अरे यह क्या कर रही हूँ यह सुरक्षित नहीं है ऐसे करोगे तो बस से गिर जाओगे चलो अंदर चलो वह क्या कर रहा है वह बस की छट पर चड़ रहा था वहाँ बैठना खतरनाक है हमें चलती बस में भी नहीं चड़ना चाहिए चलो अभी बस खड़ी है जल्दी चड़ो दादी मा मुझे खिड़की वाली सीट चाहिए ठीक है चीनो लेकिन अपना हाथ और सेर बाहर मत निकालना बस इधर आओ अपना सिर अंदर करो हम तो चले शहर को हम तो चले शहर को चलो सब इधर आजाओ यहाँ फुटपात पर चलो फुटपात क्या होता है यह फुटपात है फुटपात सड़क की किनारों पर होता है पैदल चलने वालों को इस पर चलना चाहिए सड़क पर पैदल चलना गलत है मैं भी अब फुट पात पर ही उड़ूँगा राजा चलो फुट पात पर चलो सड़क पर चलना सुरक्षित नहीं है बाप प्रे मीनू या क्या सड़क पर जीब्रा सड़क पर जेब्रा कहा से आएगा बहत ताली और सफेज रिखाई है बस बस हाँ ये जेब्रा जैसी दिखती है इसलिए इसे जेब्रा क्रॉसिंग कहते हैं हम जीब्रा क्रॉसिंग पर क्या करते हैं? अगर हमें सड़क पार करनी हो तो जेब्रा क्रॉसिंग से ही करनी चाहिए आव चलो सडक पार करें जीब्रा क्रोसिंग जीब्रा क्रोसिंग अरे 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 बस क्यों रुक गई यह क्या है यह लाल रंग का क्यों है यह ट्राफिक लाइट है या लाल बत्ती जब लाल हो तब गाड़िया रुक जाती है पीली हो जाए, तो चलने को तयार और हरी होने पर गाड़ियां चल सकती है मुझे तो एक कविता भी आती है मैं गाती हूँ लाल बत्ती, लाल बत्ती, बताए क्या? रुकचा, रुकचा, जाना कहा? पीली बत्ती, पीली बत्ती, बताए क्या? तयार हो जा तयार हो जा हरीबती हरीबती बताए क्या चलाजा चलाजा बड़ी अच्छी कविता सुनाई मीनू दादी मा आऊ ना आईस्क्रीम खाने चलते हैं दादी मा शहर के यात्रा तो मज़ेदार रही हमें बहुत अच्छा लगा हाँ लेकिन अब घर जाने का समय हो गया है चलो बच्चों बस से घर चले दादी मा मैं तेरने जाओ मैंने तौलिया और निकर ले लिया है बेटा अकेले तेरने मत जाओ जो दादी मा मुझे तो तेरना आता है जाने दोना दादी मा अकेले तेरना सुरक्षित नहीं होता अगर तुम्हे कुछ हो गया तो तब तुम तेर भी नहीं पाओगे अगर तुम अकेले होगे तो तुम्हारी मदद कौन करेगा इसलिए पिता जी के साथ कल तेर लेना और वैसे भी तुम्हे ठण लगी है इस हालत में तुम्हे तेरने नहीं जाना चाहिए ठीक है ठीक है कल मैं पिता जी के साथ तेरने जाऊंगा और बस तुम्हारी हाथ में क्या है कुछ नहीं वह तो बस दिखाओ मुझे यह तो बस माचिस की एक तीली है माचिस की तीली तुम इस तीली से क्या करने वाले हो मैं मैं तो मैंसे जलाने वाला था बस हमें कभी भी माचिस की तीली या आग सी नहीं खेलना चाहिए यह काफी खतरनाक होता है मीनू देखो राजा क्या कर रहा है राजा इधर आओ अरे क्या कर रहे हूँ बिजली की तार को मुझ से मत काटो राजा बिजली का करंट लग जाएगा हमें बिजली के तारों के साथ खिलवार नहीं करना चाहिए चीनू तुम चाकू से क्या कर रहे हो मैं जरा ये डिबबा खूर रहा था चीनू चाकू बहुत तेज है तुम्हारा हाथ कट सकता है पिताजी से कर खुलवा लेना ओ मेरी उंगली कट गए इससे खून निकल रहा है दादी मा दादी मा चीनू की उंगली से खून निकल रहा है उसने चाको से काट लिया चल दे आओ ना मैंने पहले ही मना किया था आओ पहले हम खाओ को थो डालते हैं उसके बाद दादी मा इस पर पट्टी कर देंगी दोस्तों अब हमें जाना है चीनू का ध्यान भी तो रखना है दोस्तों हमेशा साफ धानी बरतनी चाहिए नहीं तो चीनू जैसा हाल होगा अब इन वाक्यों पर सही या गलत का निशान लगाने में मेरी मदद करो हमें सड़क पर खेलना चाहिए गलत बस पर कतार में चड़ना चाहिए सही हमें चलती बस से अपना हाथ या सिर्ब बहर नहीं निकालना चाहिए सही हमें अकेले तैरना चाहिए गलत हमें आग से खेलना चाहिए गलत बिजली के काम हमें खुद ही करने चाहिए कलत हमें फुट पार पर चलना चाहिए सही जीब्रा क्रॉसिंग से ही सड़क पार करनी चाहिए सही प्रश्ण और उत्तर हमें सड़क कैसे पार करनी चाहिए पहले हमें अपनी बाई और फिर दाहीने तरफ देखकर यह तै कर लेना चाहिए कि कोई गाड़ी तो नहीं आ रही तब हमें सड़क पार करनी चाहिए सड़क कहा से पार करनी चाहिए जहां जीब्रा क्रासिंग हो क्या हमें सड़क पर दोड़ना या खीलना चाहिए नहीं क्या चलती बस में चड़ना उतरना सुरक्षित है नहीं चलती बस से अपना सिर या हाथ निकालना सही है क्या हमें आग से खेलना चाहिए नहीं यह घतरनाक है अगर हम घार वाली चीजों से खेलेंगी तो क्या होगा? हम घायल हो सकते हैं अगर कोई आदमी घायल हो तो क्या करना चाहिए? हमें उससे डाक्टर के पास ली जाना चाहिए अलविदा दोस्तों हमेशा साफधान रहना और खतरनाक चीजों से मर खेलना हमेशा साफधान चीजों से खेलना